हेलो दोस्तों, तो जैसे कि आप सभी जानते ही हो कि east bengal fc का शुरुआत इंडियन सुपर लीग सीजन नाइन में कुछ खास नहीं रहा। अब तक east bengal fc ने चार मैचेस खेला है, जिनमें से तीन हार गई है east bengal fc और एक में जीत मिला है east bengal fc को। तो कोच स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन के कोचिंग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं, लेकिन उनका कहना है कि हमारी टीम प्रोग्रेस कर रही है। तो दोस्तों, इसी के बीच एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है east bengal fc के न्यू असिस्टेंट कोच के बारे में। तो दोस्तों, बिनो जॉर्ज को east bengal fc ने साइन किया है, लेकिन वो अभी रिजर्व टीम के हेड कोच है। तो स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन का पहले से यह कहना था कि बिनो जॉर्ज को east bengal fc का रिजर्व टीम का हेड कोच बनाया जाए और वो चाहते थे कि मेरे पुराने साथी यानी कि Shanmugam Venkatesh उनके टीम के साथ जुड़े, एज अ असिस्टेंट कोच के रूप में काम करें। तो दोस्तों, खबर आ चुका है east bengal fc के तरफ से कि Shanmugam Venkatesh ने एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया है east bengal fc टीम को और दोस्तों कुछ ही दिनों बाद Shanmugam Venkatesh East Bengal FC team के साथ जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों, Shanmugam Venkatesh के बारे में बात किया जाए तो ये फॉर्मर इंडियन नेशनल फुटबॉलर है और अभी फिलहाल इंडिया अंडर ट्वेंटी टीम के हेड कोच भी थे, लेकिन उनके रिप्लेसमेंट में खबर है कि फॉर्मर फुटबॉलर महेश गावली को इंडिया अंडर ट्वेंटी टीम के हेड कोच बना दिया गया है और Shanmugam Venkatesh East Bengal FC के न्यू असिस्टेंट कोच नियुक्त किए गए हैं। तो दोस्तों, कोच स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन पहले से ये कह रहे थे कि मुझे Shanmugam Venkatesh के साथ काम करना है और finally East Bengal FC management ने Shanmugam Venkatesh को एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चले दोस्तों, अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।